हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं पीने के साथ बिस्किट खाए इसके बाद उन्होंने पूरे शोरूम को चान मारा सारे सामां को उथल पुथल कर चोर वहां रखी करीब सवा डेड़ लाग रुपए की नगदी अपने साथ ले गए शोरूम मालिक मनीश अकरवाल ने बताया कि वो दुवार शाम करीब साथ बजे वे रोजाना की तरह अपना शोरूम बंद कर चले गए जाते समय सबी लाइट बंद कर में स्वेच हमेशा की तरह आफ करके चले गए आज सुपर शोरूम खोलने के साथ ही में स्वेच अन करते ही लाइटे जल गए वहाँ देखा तो पूरा समान विखरा पड़ा था वहाँ लगे सभी CCTV कैमरों को तोड़ा हुआ था ऐसा लग रहा था कि चोरों ने लाइट ओन करने का प्रयास किया लेकिन में स्वेच बड़ ओने से वे सफल नहीं हो पाए इसके बाद उन्होंने कैंडल लाइट में दुकान की तालाशी ली होगी कही स्थान पर मोम जमीन वर टेबल पर लगा मिला वहाँ बने दो तीन कैश काउंटर से उन्होंने करीब सवा से डेड़ लाक रुपए की नगदी चोरी कर ली शोरूम का मुख्य शटर सही सलामत था बाद में सफाई करमचारी ने बताया कि चौधी मंजल पर लगा दर्वाजा तूटा हुआ है चोरो ने वहीं से प्रवेश किया दुकान में एक स्तान पर कोल्डरिंग के खाली वह एक आधी भरी बोतल वह कुछ बिस्किट बिखरे पड़े मिले इससे लग रहा है कि चोरो ने दुकान में पहले बैट आराम से नाश्ता किया और उसके बाद तालाशी लेकर नगदे चोरी कर चलते बने सूचना मिलने पर पुलिस ने मौके पर पहुँचकर जात शुरू की सब्सक्राइब गई तो देखा कि जगे की लाइट लगी वी थी उसका मतलब है कि रात को नोगों ने लाइट आउन करने की कोशिच करें लोगी वागी नहीं पस्यूए मेंस आउन करते ही लाइट लग गई वात अंदर देखा तो पूरी दुकान बिखरी वी थी जित्ती जागरुक टेवी के लिए जोदपुर से मुकेश शीमर की रिपोर्ट